हेलो एवरिवन गभीपीडिया पावरड बाई अभी मन्यु आईयस अनित ग्लास अफ यूपी असे से से तोड़ आई डिसकस ओडर एंड रैंकिंग ओडर एंड रैंकिंग एग्जाम पॉइंट ओफ्यू से इंपोर्टेंट है यह उसके पास में डिसके पॉइंट पूछल आई जातया है कई बार ओर्डर आईक्जाम के अंदर बजर की फूम में भी विफ्यूश्चन आजाते है तो इस तरह से एक्जाम के अंदर आप question expect कर सबते हो इसके अंदर से ओके तो आज ही class के अंदर data sufficiency के भी कुछ में questions आप लोगों के साथ में discuss करूंगी साथ में ही आजो concept based questions है वो भी हम discuss करेंगी ओके तो start कर रहे हैं उसे पहले एक important information that's friends who are preparing for CSET 2022 के लिए जो prepare करें especially both students तो उनके लिए एक information यह है कि अभी पीडिया आप लोगों को इलिए एक special crash course ले किया है so that कि आप एक मंत के अंदर यांदर आप अपने exam की अच्छे से preparation कर सको तो इस crash course का link description में available है यह crash course specially यही mind में रखके design किया गया है कि हाँ जी हमारा CSET that is a qualified nature paper और इसको qualify करने के लिए जो जो आपके पास important topics है वो आपको जो जो cover करने वो सभी इसके अंदर हमने डाले है तो आप इसको join कर सकते हैं उसके लिए description में फिटा link available है अभी आप join कर सकते हैं हाँ जी आप बढ़ते हैं हम questions की तरफ देखें क्या question इन ही क्यू Amrita is 10th from front Amrita क्या कह रहा है कि 10th है from front And while Mukul is 25th from behind And Mamta is in just middle of these two दोनों की बीच में कौन है Mamta है If there are total 50% in the queue then what is the position? Mamta occupy from front Front से Mamta की position क्या है तो अब यहाँ पे देखें क्या करें Amrita 10th है from front अगर हम मानने भी this is the front Okay? तो Amrita क्या कह रहा है कि 10th है from front And while Mukul is 25th from behind Behind के गर हम पात करें That means from here नहां से Mukul क्या कह रहा है? Is behind 25th position दर्सिस की 25th position है दर्सिस की कौनसी position है? 10th position Okay? And Mamta is in just middle in between these two इन दोनों के बीच में कौन है? Mamta है Now the question is If there are total 50% in the queue Then what is the position of Mamta occupy from front यहां से Mamta की position क्या है? तो अब यहां पे अगर हम देखें भी total कितने है? Total कितने हैं? Hello queue के अंदर? 50th Done अब यह कितने होगे? 10 तो यहां तब होगे और 25 यह होगे That means कि 35% तो यहां पे होगे 35 हमने इसके अंदर से माइनस कर दिया कितना बची आपके पास में? 15th 15 अब जो यह यहां पे जो मिडल में होगे वो कितने है? 15 है 15 है That means कि 7 यहां पे आगे 7 यहां पे आगे और यह बीच में ममता होगे कितने होगे आपके पास Sorry कितना होगे आपके पास में? 15 आगे अब हम पास करते कि ममता की position क्या पोजिशन के आपके टेंट तो यह है 7 ही होगे 17 और यह फिर कौन सी पोजिशन पे होगे? 18 simple साथ है क्या पोजिशन आएगे? आपके पास में 18th position क्या आगे? आपके पास 18th विल्विदा परेक्टांस हाँ जी clear है फिलकुर? क्या प्यारा हूँ? बीच में है ममता ठीक है? आप आपने देखा कि टोटल तो 50 लोग थे 50 के अंदर से 35 तो यह आगे बचे होगे लोग कहा पे? बीच में बीच में कितने लोग है? 15 लोग है अब इन 15 के अंदर से 7 इतर आगे 7 इतर आगे बीच में कौन है ममता है? बीच में कौन है ममता है? बीच में कौन है ममता है? आपके पास में 10 गे होगे 10 और 7 17 और यह कौन से पोजिशन पर? 18 पर clear? कोई से के अंदर डाउट? नहां? next देखते next question है screen पर next question है screen पर देखिए कि यहां पर आपके पास में क्या आ रहा question? हाँ जी question क्या आ रहा है हमारे पास में? question है आपके पास what is Suman's rank from top in a class of 40 students? 40 students की class है जिसके अंदर से आपको find out करना है Suman का रहा है data sufficiency का question है आपके पास में कुछ statements given है statement 1 Suman is 3rd rank below Deepak from the top top से अगर हम देखे तो Suman का rank क्या है? 3 rank below है किससे? Deepak से done दूसरा क्या है Deepak's rank from bottom is 23 Deepak का rank given है bottom से और 3rd statement Suman is 3 rank above Deepak from the bottom अगर हम bottom से देखे तो उससे 3 rank above है okay तो अब अगर हम यहां से देखते हैं question को जी करें बताओ कौन-कौन सी statements efficient कौन-कौन सी statements required है इसका answer करने के लिए तो अब इस तरह की questions आता है पिछली बार question इससे तरह का आया हुआ था exam के अंदर तो अब देखो क्या है उसने गाए टेखो Suman का rank find out करने total students इतने हैं? 40 अगर हम सरा first treatment को consider करके चलते हैं Suman का rank है? 3 ranks below है दिपक से from top अब जब तक हमें दिपक का rank नहीं पता चलेगा तब तक हम कैसे find out करेंगे Suman का rank 3 rank below करके नहीं कर सकते that means कि जो first statement उससे answer नहीं आ सकते second क्या कहें दिपक rank from bottom is 23 अगर हम दिपक का rank देखे करें कि बोटम से दिपक का rank का answer है? 20 हरें ठीक है? अगर हम bottom से देखें तो that means कि अगर total करेंगे पास में 40 student है तो में top से उसका rank find out कर सकते हूं दिपक का अगर हम top से rank देखें तो top से rank कितना आगे? 40-23 that means कितना आगे आपके पास में? this is 17 plus 1 okay? that means कितना rank आगे है? उसका 18th rank है from top 18th 2 clear? यह वाला point clear हो गया अब बात आ रहे है कि सुम्मन is 3 rank below the box यह कह रहा है कि 3 rank उससे निचे that means कि अगर हम यहां से देखें तो सुम्मन का rank क्या हो गया? plus 3 कर लेंगे है कितना आगे आपके पास में? ठीक है? हाँ जी इन दोनों की help से अपना answer आ गया दोनों की help से अपना answer आ सकते है अब दूसरा तीसरी वाले statement में कुछ की बना आपके पास में क्या है? सुम्मन का अगर हम बोटम से देखें ठीक है? तो उससे 3 rank above है ओके? तो यहां से आपके पास में बोटम से 3 rank above है कितना हो गया? यहां से उसका बोटम का rank मिल गया से क्या मैं ले हम गजह मुझे? कि 95 से मरब से की बोटम से उसका rank कितना है? निवोटम से क्या rank कितना है? 10ICKRank लिए एसका सुम्मन का अगर बोटम से rank 20th है यहां से की लिए की 25 से है That means कि इन दोनों की help से भी अपना answer आ गया, इन दोनों की help से भी अपना answer आ गया, तो क्या आज यह आएगा आपके पास में, only second, second तो must है, ठीक है, and either one or third, भी उसके साथ नहीं आ, तो first को attach कर लो, या फिर third को, दोनों से ही answer आ जाएगा, okay, तो answer क्या आगा, option D, भीड़ा करें, तो अब यह भी आपका find out कर सकोगे, जगर आपको पता होगा कि हाजी, top से rank given है, total given है, तो bottom से rank कैसे find out करेंगे, तो यह छोट-छोटे concepts आपके clear होने चुरूर होने चुरूर ही, okay, हाजी, next देखेगा, next क्या है, एक class, a boy stand in a single line, single line के अंदर के रहा है, कि पूरी भी पूरी एक boy है, यहां से, अगर हो इधर से देखे, तो भी उसकी 19th position है, ठीक है, और अगर इधर से देखे, तो भी उसकी 19th position है, तो बताओ class के अंदर कितने boys हैं, कितने boys हैं, है easy question, बट इसी भी उलज जाते लोग, 19th है दोनों तरफ से, अब यहां पर देखो, अगर हम total की बात क करेंगे, तो हम इशा ज्यान रखो, कि particular position, अगर मुझे दोनों साइड से पता है, top, bottom, यह left, right, जैसे भी question के अंदर की बन है, ओके, तो उस case के अंदर कैसे करेंगे, sum of the position, sum of position, plus, हाँ जी, sum of position, minus 1, अब यहां पर क्या है, 19th है, 19th, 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 कितना होगा है, फिर आपर पास, 38 minus 1, is equal to minus, अब बात आते कि मैंना, 1Q minus किया, 1Q minus किया, बेटा, इसलिए minus किया, क्योंकि यहां पर देखो, यहां पर जो गोई है, इस गोई को जब हम इधर से गिन रहे है, तो भे हमने का वह तो 19th position पर है, ठीक है, जब हम इधर से इसको count करें, तो भे हम गया रहे होगा, अब एक single person को हमने दो बार count कर लिया, दो बार count कर लेते, means यह वाली जो position है, यह दो बार count होगी, इसलिए एक को क्या करना पड़ेगा, minus करना पड़ेगा, ओकी, clear, next question है screen पे, again आपके पास में, question आ गया है, data sufficiency का, data sufficiency का question है, हाँ जी, क्या है, 5% ABCDE are sitting in a row, who is sitting in a row, and there are 3 statement, and we want to find out, which is, which statement is sufficient to give the answer, which are the required statements, okay, तो यह अपने पास में, अभी कैसे को only 1 and 2 are sufficient, option में इस तरह से, तो भी आपने समझ जाना है, क्भी आप से क्या पुछा जा रहे है, कौन-कौन से statement sufficient, okay, अब यहां के देखते, सबसे बहला statement क्या है, कि B is between E and C, अब इस लाइन से हुजी क्या पता चल रहा, 1st statement से, सिरफ मेरे पास में 2 points निकल के आ रहे है, क्भी ऐसा हो सकता है, या तो E और C के बीच में B ऐसे है, या फिर ऐसे, क्या आप हमें यहां से पता चल रहा कि पच्चों के बीच में से बीच में कोन है, नहीं, there are total 5 persons, and we have the relation between only 3 persons, that means कि 1st is not sufficient, सिरफ 1st की help से हम answer नहीं कर सकते, अब अगर हम दूसरी statement देखे, करें, B is right of E, B is right of E, that means इससे मुझे ही यह पता चल रहा से रहा, that means कि इस statement की help से भी हम answer नहीं कर सकते, अब अगर हम बात करते हैं, तीसरी statement, तीसरी statement क्या क्या करते है, D is between A and E, जो D है, वो क्या है, A और E के बीच में, या फिर आप ऐसे कह सकते हो, कि E को E के बीच बीच मे relation के बीच में relation नहीं मिल रहा, that is, किससे में नहीं answer करते हैं, अब क्या करेंगी, जब भी data's efficiency के question आते हैं, तो उस पर उनके case के अंदर बिचा, अगर single single से answer नहीं निकल रहा, तो खिर क्या करते हैं, हम combine करके देखते हैं, और साथ में, अगर हम option में combination given है, तो उन combination के according भी आ cancel out हो गया, means अभी भी हमारा answer नहीं आ रहा, ठीक है, इन दोनों के help से भी हमारा answer नहीं आ रहा, अब जो तीसरी statement है, तीसरी में क्या कह रहा हो, कि D है A और E के बीच में, D है A, तो इस that means कि D यहाँ पे आगया आपके पास, A यहाँ पे आगया, okay, that means कि हमारा arrangement है वो बन गया okay, तो यहाँ पे अपने पास में क्या कह रहा है, कि B में कौन है, B में कौन है, E, तो यहाँ से मुझी पता चल जाया, कि that means कि 1st, 2nd and 3rd, all the 3 statements are required to give the answer, so the answer will be option D, option D will be the correct answer, हाँ जी, clear, next question, next question, in a row, in a row of boys, if A is, A, who is 10th from left, A जो है, वो left से क्या है, 10th है, and B, who is 9th from right, B 9th है, right से, interchange their position, अब interchanging का case है, यह भी important है, interchanging position का case भी important है, उसका हम discuss का, correct, if A, who is 10th from left, जो A है, वो क्या है, 10th है, कहां से, left से, done, and B, who is 9th from right, B, who is 9th from right, यह अपसे 9th है, यह नहाँ पसे, if they interchange their position, position interchange करके दोनोंने, that means कि जो B है, वो यहाँ पर आ गया, A, यहाँ पर आ गया, A, यहाँ पर आ गया, A becomes 15th from left, अब जो A है, वो क्या बन गया, यहाँ से, अगर हम देखे, तो A की position क्या हो गई है, 15th from left, यह क्या था, यही जब जो यह वाली जो position है, बिटा, यह वाली position इसकी बात करा है, पहले यहाँ पर B था, अभी यहाँ पर कौन है, A है, अब यह है, यह जो position है, this is 9th from right, and 15th from left, okay, now हम भी can find out the total number of person, अब total number of person कैसे find out करते हैं, अगर आपके पास में, एक particular position, एक particular position, left और right दोनों से given है, तो क्या करेंगे, sum करेंगे position का, और उसमें से 1 को minus करते हैं, okay, तो वही यहाँ पर करना है, क्या आपके पास में, एक side से position क्या है, 9th, same position, दूसरी side से कितनी है, 25th, that means 24 बन क्या, और इसके अंदर से क्या करेंगे, 1 को minus करना है, ठीक है, कितना बन के 23th, 1 को minus करेंगे, because यह दो बार हमारा यू है, को minus हो रहा है, को minus है, हाँ जी, बताई, clear, कोई से के अंदर doubt, interchange में कोई confusion, डर, next, अब इसी तरह से अगर यह character, हाँ जी, B की position की तरह से यह बन किया, तो उस case में हम इन डोन, positions को ले लगते हैं, okay, हाँ जी, next question की तरह मूग करते है, हाँ जी, next question है, screen पे देखी क्या है, 3 persons, A, B and C are standing in AQ, AQ के अंदर 3 person है, there are 5 person between A and B, 5 person A and B के भीच में and 8 person between B and C, if there be 3 person ahead of C and 21 person behind of A, then what could be the minimum number of person in the queue, important question है, अच्छा question करेट रहा है, अब यहाँ पे question दो तरह से बन सकता है, maximum number of person आपसे पूछ सकता है, exam के अंदर और minimum number of person भी आपसे पूछी जा सकता है, ठीक है, हाँ जी, करेट रहे, देखी क्या कहा रहा है, 3 person है, A, B, C, standing in the queue, एक Q के अंदर है, अब यहाँ पे कहा रहा है, there are 5 persons between A and B, A और B के बीच में कितने person है, 5, this is A and this is B, बीच में कितने लोग है, 5 है, that means 1, 2, 3, 4 and 5, अच्छे से समझ देजी इस तरह से पूछी, done, अब दूसरा क्या कहा है, उसने, and 8 person between B and C, और C के बीच में 8 person, अब यहाँ से B से, अगर मैं सीख कूँ, यहाँ पे draw कर देती हूँ, तो यहाँ पे 8 person 8 लिखी देते हैं, समझ लोग, बस यहाँ पे 8 person है बीच में, ठीक है, दूसरा ऐसा भी तो हो सकता है, कि इधर आ जाए, ऐसा भी तो हो सकता है, देखो, दूसरा जगर में case बनाते हैं, यहाँ पे, तो यहाँ पे यह पीटा A है, और यह B है, इनके बीच में 5 person है, ठीक है, लिखी देते हैं, अब यह 5 है, अब यह क्या कह रहा है, कि B और C के बीच में कितने है, 8 person है, B और C के बीच में 8 person, अब यह B है, अब C देखो, कहाँ पे आएगा फिर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यहाँ पे आगया, यहाँ पे आगया, ओके दूसरा case हमारे पास यहाँ पे बन रह ठीक है, C के आगे कितने, 3 person, अब, and 21 person behind A, और A के पीचे कितने, 21, A के पीचे कितने, 21, ओके, यहाँ से अगर हम देखें, A के बाद में कितने, 21, यह 21, Now the question is minimum and maximum आपको find out करने, तो अगर हम बात करते हैं minimum की, तो obviously यह वाला minimum का case बनेगा, तो देखो कितने लोग हो गया, 3 यह हो गया, ठीक है, 3 तो यहाँ तक हो गया, अब A तक अगर हम देखें, यह कितना हो गया, 1, 2, 3, 4, 4 यह हो गया, ठीक है, ओर 21 बेटा यह है, इसके बा हो गया, आपके पास, 28, अब यही पर अगर question आ जाता, maximum कितने, तो कौन सा case लेते, यह वाला case लेते, चलो इसको भी consider कर लेते, अगर हम maximum का case consider करें तो कितने हो गया, 21 तो यहाँ तक हो गया, ठीक है, अब A से B तक का अगर हम देखें, तो यह कितने हो गया, आपके पास में B तक, ठीक है, B और C के बीच में कितने है, 8, फिर आपके पास आगया, C, और C के बाद में, 3, C के बाद में कितना कह रहा हूँ, 3, कितने होगे आपके पास में, 21, and 9, 30, and 10, 40, total कितने में जाते, maximum, 40, maximum कितने है, 40, minimum कितने है आपके पास में, 28, that means कि अपने पास में दोनों find डाउट करने आगे, minimum, maximum का case ध्यान करना है, minimum का जब case आता है, तो overlapping का case बनता है, बिटा, overlap को रहा है, ठीक है, अगर maximum का case आता है, that means उसी में further आपको आगे लेटी जाए, clear, हाँजी, कोईस में डाउट आ रहा किसी को, clear है, okay, next question है, screen पे, अगर किसी student को order and ranking भी detail में करना है कि order and ranking का ही topic चीद, बिटा, आप भी ले सकते हूँ, micro courses में जाए, जिसके अंदर बिल्कुल basic से complete करवाया हुए, हाँजी, देखे, आपके कह, इने रो, कुमार is 7th place from left, कुमार is 7th place from left, okay, and पवन is 9th place from right, पवन का हाप है, आपके पास में, 9th place from right, when they interchange their position, हाँ चीद, इंटरचेंजिंग का केस, एक बार मुझसे ट्राई करके देखी नहीं सब्सक्राइब, अभी मैं इंटरचेंजिंग का कुस्टिन का कुस्टिन कराया भी था, अभी, करे शाबश, इंटरचेंजिंग का है, क्या कह रहे, दोनों के जोनों पे position को इंटर है, यह 11th बन गया कहां से, 7th था, अब क्या बन गया, आपके पास में 11th बन गया है, left से, अब बताओ total number और percent कितने है, row के अंदर, आपके फुलिवाली का position है, यह मुझे right से पता है कौन सी है, 9th है, ठीक है, left से मुझे पता है कौन सी है, इना पता है, अगर एक particular position, मुझे left और right दोनों से पता है, तो मैं total क्या करूँ नहीं, दोनों को plus करेंगे और उसके अंदर से 1 minus करते है, ठीक है, इतना आगया फिर आपके पास में, 10, ओके, so answer दो है option A, 19, हांजी के लिए रहे, next देखे, हांजी, next question है, screen पे, क्या गया है, गोरव ranks 18th from the top in a class, what is his rank from last, last से उसका rank क्या है, and we have two statements, there are 47 students in the class, एक class के अंदर 47 student है, अब ए, class के अंदर 47 student है, गोरव का rank क्या है, 18th top से है, तो last से find out कर सकते है, बिल्कुल कर सकते है, क्या करेंगे, minus करेंगे, दोनों को plus 1 करते हैं के position के लिए, okay, तो यहां से हम find out कर सकते क्या आगे, आपके पास में 47, 18th rank है उसका, और इसके अंदर positioning के लिए 1 plus कर देने, बिटा, कितना आजाएगा उसका, यह rank आगया, उसका, आपके पास में 30th rank आजाएगा, that means कि first statement से answer आजाएगा, सिद्धी सी बात है, क्या that means कि first statement is sufficient to give the answer, but अगर आपके पास में ऐसा question आ आपके पहले से answer आगया, तो वहीं पे नहीं रुकना, हमें दूसरी को भी check करना है, दूसरी को भी check करना है, क्या check करने हैं, फिर दूसरी से answer बन रहे है, दूसरा देखे, क्या रहे है, क्या जतिन, whose rank is 10th in the same glass, जो जतिन है, उसका rank क्या है, 10th है glass के अंदर, rank 38 from last, क्या कह है, कि जो कि आपके पास में, last से कितना है, 38 है, last से कितना है, 38 है, अब एक person है, जरी, उसका मुझे last से rank पता है, और वो 10th है class के अंदर, तो उसके अंदर इससे मुझे क्या पता चलिज़ जाएगा, total number of students पता चलिज़ जाएगी, यह है जैपी, whose rank is 10th in the same class, and rank 38 है, last, means एक एक particular person की, मुझे starting और last, दोनों से positioning पता है, that means कि यहां से हम total find out कर सकते है, total number कितना हो जाएगा, 10 plus 38, minus 1, that means कितना है, 47, again मुझे क्या पता चलिज़ जाएगा, कि मेरी class के अंदर कितनी students है, 47 students है, अब class में 47 student, और मुझे given क्या है, गोरो का रेंट क्या है, 18th, 18th है, that means कि ए 18th है जाएगा, that means कि दूसरे वाले से भी answer आ रहा है, अब क्या answer करूं मैं, तुभी पहले सा answer आ रहा है, दूसरे से भी आ रहा है, तो बोट करेंगे, नहीं, जब इस तरह का case आता है, तो आपको क्या करना है, either or करना है, either one or two is sufficient, either one or two is sufficient, okay, हाँ जी clear है सबे को, कोई समे doubt, next question है, screen पर देखिए, next question है, क्या है, रजन is 6th from left, रजन is 6th from left, left से क्या है वो, 6th, and बिने is 10th from right, और जो बिने है, वो राइट से क्या है, 10th, यह given है हमारे पास में, आपके क्या, if there are 8 boys between Rajan and Vinay, Rajan और Vinay के बीच में कितने लोग है, 8 है, then how many boys are in the row, row के अंदर कितने लोग है, आप देखो, बचों के माइंड में ना एक तरह से होता है, क्या कुछ प्लस माइनस तो करना ही है, one प्लस करते है, one माइनस करना है, concept को समझ अब यहाँ पर क्या क्या रहा है, कि यहाँ से 6 position environment की, यहाँ तक total कितने लोग होगे, 6 होगे, यहाँ से, बीच में 8 है, that means, यह पूरे को पूरे 8 होगे, और इधर से ही 10 position environment की, यहाँ से start करके total कितने होगे, 10 होगे, that means कि कितने मान के total, 24, सिधा अपने पास में answer आजाएग 24, कोई भी plus 1, minus 1 नहीं करना, okay clear, so students, आज के class में मैंने order and ranking के कुछ important questions discuss के हैं, अगर कुछ doubt रह गया, in that case, you can comment in the comment section, comment section में आप comment कर दोगे, अगर आप लोगो को वीडियो अच्छी लगी, कुछ समझ आया है, सबसे बढ़ी बात, अगर कुछ आप लोगो को समझ आया है, in that case, वीडियो को like और share जरूर करें अपने friends के साथ में, जिन्होंने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है, channel को subscribe कर लेजी, अगर आपको कोई भी particular module की जरूरत है, किसी भी particular module की आपको जरूरत है, module means what, कि आपको quant, logical reasoning, या फिर English के अंदर से, कोई भी particular module चाहिए, in that case, go in the description, link given है, okay, इसके अलावा अगर आप कहते हैं, तो मुझे micro course, micro course क्या है वेटा, micro course means, जैसे अभी आज हमने order and ranking किया, तो आप कहते हैं, मुझे complete order and ranking करना है, इस तरह से आपको पते number system important, 10-15 option exam के अदर आयाते है, number system की, that means कि आप कहते हैं, तो मुझे तुसराफ number system चाहिए, बक्की नही इसके लावा अपिटा crash course अब लेबल है, जिन्होंने अभी तक बिल्कुर भी तैयारी नहीं करी है, तो अब वो क्या करेंगे last moment पे, एक आपको ऐसा course चाहिए, जहां पे आपको requirement के according material देजाए, अब दूसरा point यहां पे यह भी आ जाता है, कि बहुत सारी videos पढ़ी है YouTube पे तो मैं अब क्या क्या देखू last moment पे, महीना भी नहीं बचया मेरे exam के अंदर, अब मैं क्या करूँ, तो उस case में हमें वो material चाहिए, जो actual में आपके exam के अंदर आता है, means relevant material हमें एक ही जगह पे मिल जाए, तो उसके लिए आपको कहा जाना है, special crash course में, special crash course design किया, इसके video ने आप लोगों के लिए, description में लिंक अपले पले है, ठीक है, आप one month के अंदर easily उसको cover कर सकते हो, one month, अब आप लोगों के इपर depend करता है, course आपके पास online है, जितनी मर्जी बार video आप देखो, ना fast करके देखो, जो जो topics concept clear है, उनको skip कर सकते हो, जो concept clear नहीं है, उनको जो आप क्या कर सकते हो, वे स्क्रेश पॉर्स को ले सकते हो, clear, फिर भी अगर आप कोई भी क्योरी रहती है, कोई भी क्योरी रहती है, comment section में आप comment कर सकते हो, दूसरा, अगर आप crash course पे जाते हो, जो वहा पर बेटा, phone number अब लेपल है, आप वहाँ पे call कर सकते हो, आप whatsapp क सकते हो, मैं सिज़ कर सकते हो, okay? So, thank you so much. Class is all.